Safe happy learning APPLICATION OF INDUCTANCE. यह वीडियो कोई ब्रांड प्रमोशन नहीं है, सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए कुछ फुटेज लिए गए हैं। यह मिसाइल मोटर, मिसाइल मोटर में ये आप ये पॉइंट देखिए, यहाँ ये, ये इंडक्टेंस है। यह कैमरा के फ्लैश में, रेडियो फ्रिक्वेंसी वोल्टेज कंट्रोल या रिमोट कंट्रोल में और कई तरह के filters में इंडक्टेंस का उपयोग होता है। इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस पैसिव इलेक्ट्रिक सर्किट है और इंडक्टेंस के थ्रू सडनली करंट नहीं फ्लो कर सकता है, चेंज नहीं कर सकता है और कैपेसिटेंस के थ्रू सडनली कोई वोल्टेज चेंज नहीं कर सकता है। यह अपने इनिशियल कंडीशन को मेमोरी में रखता है। इनिशियल कंडीशन का मतलब है कि स्टेडी स्टेट कंडीशन में यदि किसी इंडक्टेंस के थ्रू सर्टेन एम्पियरेज फ्लो कर रहा है या जीरो एम्पियर फ्लो कर रहा है तो वो उसको याद रखेगा और अपने थ्रू अचानक होने वाले किसी चेंज को, किसी चेंज ऑफ करंट को अपोज करेगा। ये एक सर्किट के थ्रू इसे समझाने का चेष्टा किया गया है। ये एक 12 वोल्ट का बैटरी है, ये स्विच है, ये आर वन एक ओम का रेसिस्टेंस है, L inductance arbitrary value, arbitrary value का है और ये 10 ओम का रेसिस्टेंस है। जब इसमें करंट फ्लो कर, करने दिया गया तो स्टार्टिंग में, शुरू में तो इसके थ्रू कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, किसी को फ्लो करने का या अपोज करेगा, सारा करंट इस सिस्टम के थ्रू फ्लो करेगा। लेकिन कुछ, कुछ समय के बाद, सर्टेन इंस्टेंट ऑफ टाइम के बाद ये इंडक्टेंस जो है ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्यों? इंडक्टिव इम्पिडेंस होता है J omega L, omega is equal to two pi F. यहाँ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जीरो हो गया तो ये इंडक्टेंस जीरो हो जाएगा और रेसिस्ट, दस ओम रेसिस्टेंस के थ्रू कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, पूरा का पूरा करंट इंडक्टेंस के थ्रू फ्लो करेगा। और उस हालत में यह एल आर टू सर्किट के थ्रू कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, कंप्लीट करंट या बारह बटा एक, बारह वोल्ट बटा एक ओम इक्वल टू बारह एम्पियर करंट S R one L circuit के थ्रू फ्लो करेगा। एस एक स्विच है जिसे जब क्लोज किया जाएगा तो करंट इस फैशन में फ्लो करेगा और थोड़े कुछ इंस्टेंट के बाद जब ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो दस ओम सर्किट से कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, कम टोटल करंट एल के बारह एम्पियर करंट इंडक्टेंस एल के थ्रू फ्लो करेगा। अब इंडक्टेंस को स्टेडी स्टेट कंडीशन तक फुली चार्ज होने दिया जाए तो यह शॉर्ट सर्किट की तरह नेचुरली बिहेव करेगा। क्यों करेगा यह हम मैथमेटिकली देख चुके हैं। अब R S R L circuit में बारह एम्पियर बारह एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है। अब यदि स्विच एस को ओपन कर दिया जाए, इसको ओपन कर दिया जाए, तब क्या होगा, ये एल के थ्रू जो करंट फ्लो कर रहा है, ये इंडक्टेंस के थ्रू बारह एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, इंडक्टेंस अपने थ्रू किसी भी चेंज को अपोज करेगा। तब क्या होगा कि इस सर्किट में करंट जीरो हो गया, ये ओपन हो गया तो, और एल आर टू सर्किट के थ्रू ये बारह एम्पियर का करंट फ्लो करने लग जाएगा। तब ये are to के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा, voltage across R two when switch S is open is equal to 12 into 10 is equal to 120 volt. अब ये 120 वोल्ट का स्पाइक जो है ये इनिशियल पावर सप्लाई का दस गुना है। यद्यपि जैसे जैसे इंडक्टेंस डिस्चार्ज होगा करंट सप्लाई कम होता जाएगा, परंतु अल्पकाल हेतु थोड़े समय के लिए, ट्रांजिएंट पीरियड के लिए हमें अत्यधिक पावर उपलब्ध कराएगा। और बैटरी उतना किसी भी कंडीशन में इस सिस्टम में 12 वोल्ट का बैटरी हमको एक सौ, एक सौ बीस वोल्ट का सप्लाई नहीं दे पाएगा। इस विधा का उपयोग कैमरा के FLASH में किया जाता है, सशस्त्र सेना के मिसाइल्स में किया जाता है, जहां भारी भारी जनरेटर्स को और ऑपरेट करना या कैरी करना मुश्किल होता है। तो MISSILE MOTORS को ऑपरेट करने के लिए ये इंडक्टेंस का उपयोग किया जाता है और ये बेसिक एग्जाम्पल है जो फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ इंडक्टर्स, इनका उपयोग रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल और अलग-अलग तरह के फिल्टर में, कंट्रोल सिस्टम में, साथ ही डीसी मोटर्स के, डीसी मोटर नहीं, brake, rather electric brake, not electric brake, electrically operated brake, electrically operated brake. या क्रेन में या लिफ्ट में इलेक्ट्रिक ब्रेकिंग नहीं, इलेक्ट्रिक ब्रेकिंग तो डायनेमिक ब्रेकिंग और प्लगिंग और रीजनरेटिव ब्रेकिंग होता है। इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड ब्रेक में ये फ्रिक्शन ब्रेक ही है कि इसका सिस्टम डीसी के थ्रू ऑपरेट किया जाता है। तो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड ब्रेक के कॉयल को डी एनर्जाइज करने के लिए, उसके आर्क को क्वेंच करने के लिए एक इंडक्टेंस के थ्रू इसके आर्क के डायरेक्शन को चेंज किया जाता है, जिससे कि ऑपरेटर ऑपरेट करने में सेफ रहे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, stay safe. और एक बात और, यूट्यूब ने मुझे अपने एक मेल के थ्रू सजेस्ट किया है कि मैं व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यूट्यूब, यूट्यूब के इंस्ट्रक्शन के अनुसार मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें व्यावहारिक अनुभव से संबंधित वीडियो दिए जाते हैं, इलेक्ट्रोक्यूशन सेफ्टी से संबंधित वीडियो दिए, दिए जाते हैं और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के, इंजीनियरिंग के कई विधाओं के संबंध में वीडियो तैयार किया जाता था, जाता है। Thank you.